ईडी के विशेष अदालत से फिलहाल हेमंत सोरेन को राहत नहीं मिली है। यहां पर ईडी की विशेष अदालत ने हेमंत सोरेन को पांच दिनों तक और पूछताछ के लिए रिमांड अवधि बढ़ा दी है। हमारे साथ जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम है, जो कि JMM के जिला अध्यक्ष है रांची के। कैसे देख रहे हैं, राहत नहीं मिली है, पांच दिनों की और रिमांड अवधि बढ़ा दी गई है।
देखिए, ed हो या कोई भी हो सरकारी संस्थान जो केंद्र सरकार के इशारे पर चलती है और एक मास्टर प्लान इनका बना हुआ रहता है। हम लोगों को मालूम था कि पाँच दिन का रिमांड पहली बार मिला है, दूसरी बार भी इसी तरह का कुछ होगा। ये खाना पूर्ति करने का काम किया जा रहा है। यहाँ पर जब माननीय हेमंत सोरेन ने उनसे कहा कि मुझे यहाँ पर पाँच दिन के लिए रिमांड पर दिया गया था, जो बेसमेंट में रखा गया है, जहाँ वेंटिलेशन भी नहीं है और धूप भी नहीं मिल रहा है, सफोकेशन फील कर रहे हैं, हमारे सेहत पर असर पड़ रहा है, इसलिए इस पर रोक लगाई जाए। लेकिन कोई कोर्ट के तरफ से कोई राहत नहीं दिया गया और यह भी बोला गया माननीय हेमंत सोरेन जी के तरफ से कि किसी किस्म का सबूत भी नहीं है, अगर सबूत है तो पेश किया जाए, नहीं तो हमको छोड़ा जाए।
नया मामला सामने आया है, ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला बता रहे हैं वकील जो आए थे, कह रहे हैं कि विनोद सिंह जो आर्किटेक्ट है उनके साथ बातचीत के साक्ष्य मिले हैं, ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला, इसे और जो है बातचीत करेंगे, पूछताछ होगी।
अब अब यही देखिए, ये लोग तो कहीं ना कहीं से ये डिले टैक्टिस करके और कुछ ना कुछ जोड़ते चले जाएंगे, ये तो इनका तरीका है जो दूसरे के केसों में भी देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके से इन पर भी कुछ कुछ जोड़ेंगे अभी, यही है, इसके अलावा कुछ नहीं है। ट्रांसफर पोस्टिंग, अब सरकार है तो ट्रांसफर पोस्टिंग तो होगा ही होगा। अब किसी को किसी से जोड़ दीजिएगा। अभी जो पैसे का लेन देन का जो चैटिंग दिखा रहे हैं वो कहीं दूसरे चीज़ का है, कहीं का किसी और का है, उसको मिला दिया जा रहा है। तो ये तो इनके हाथ में, कानून भी इनके हाथ में, वकील भी इनके हाथ में, जज भी इनके हाथ में, ed भी इनके हाथ में, सीबीआई भी इनके हाथ में, तो इनको क्या कर सकता है कौन? लेकिन जनता देख रही है। मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि यहाँ पर झारखंड में आदिवासियों की ज़मीन, खास करके रांची ज़िले में या बड़े शहरों में झारखंड के बाहर के लोग और भारतीय जनता पार्टी के नेता काफ़ी संख्या में ज़मीन ले ले करके और कब्जा कर करके और घर बना के, महल बना करके रखे।
एक वीडियो जारी किया जिसमें जो है वह चौकीदार बताया जा रहा है वो साढ़े आठ एकड़ जमीन का, और वो बोल रहा है कि जो ये इसका जो मालिकाना हक है वो हेमंत सोरेन का है। डंके की चोट पर बाबूलाल ने कल पीसी किया है, बोला है कि क्यों छुपा रहे हैं आप, आपने जो है पीएमएलए, आपने जो है मनी लॉन्ड्रिंग जो है अपने अपने नाम से ही दूसरे के नाम से आपने जो है सादी कमाई को काल, काली कमाई को सादा करने की कोशिश की।
देखिए, इस पर तो माननीय हेमंत जी ने सदन में भी मांगा कि अगर है सबूत तो दे दो। दूसरी चीज़ कि इन्होंने जिनको पूछा कि जो रिकॉर्डिंग कराया गया है, वो बनाया गया रिकॉर्डिंग है, किसी भी व्यक्ति को खड़ा करके, और इस तरह का बहुत सारा रिकॉर्डिंग मिल सकता है। इनको पूछा गया कि आपको तनख्वाह वगैरह मिलता है, तो इनको बताया गया कि सत्रह साल से है और दो तीन महीना हमको तनख्वाह दिया गया, तो बाकी सोलह साल नौ महीना कहाँ है? वो सोलह साल नौ महीना का भी तो तनख्वाह मिलना चाहिए था। अगर हेमंत जी रहते तो वो तनख्वाह देते रहते, तो वो छोड़ के क्यों नहीं चला गया? ये बाउंड्री होने के पहले से वहाँ आदमी रह रहा है उसमें। तो ये सारा चीज़ जो है, ये प्रोजेक्टेड प्रोजेक्टेड स्कीम जो है, ये भारतीय जनता पार्टी षड्यंत्रकारी पार्टी है, षड्यंत्रकारी पार्टी है। इनके अंदर में इस तरह का कोई ये नहीं है, इनको ना लाज है ना ये है, ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए इस तरह का एक प्रोपेगेंडा अब खेलना शुरू कर दिए हैं, लेकिन इससे दम नहीं है और इसमें कोई जान नहीं है। ये कार्यकर्ता भी समझ रहे हैं और पूरी जनता जान रही है।
क्या असर पड़ेगा, कैसे देख रहे हैं जो ये ईडी और हेमंत सोरेन का जो प्रकरण चल रहा है, झारखंड की जनता पर खास करके आने वाले चुनाव पर कितना असर पड़ेगा?
निश्चित रूप से असर पड़ गया। जैसे ही हेमंत जी को ईडी के शिकंजे में कसा गया, सारे राज्य की जनता को ये पता चल गया कि इनको षड्यंत्र के तहत फंसाया गया है। आप एक भी और दिखा दीजिए यहाँ, इसके अलावा कोई प्रकरण चल रहा हो तो यही प्रकरण चल रहा है। किसी भी जनता से सर्वे रिपोर्ट करके देख सकते हैं। आप देखेंगे कि सबको सम, समझ में आ रहा है कि ईडी का खेल क्या है। ये सारा चीज़ है कि 2024 का जो चुनाव है, लोकसभा की चौदह सीटें हैं, उस पर कैसे काबिज किया जा सके, कैसे उस पर कब्जा किया जा सके, इसका ये सारा खेल चल रहा है।
आज उनका सालगिरह भी है,
जी हाँ, हम लोग आज आपके माध्यम से भी माननीय हेमंत जी को और कल्पना जी को उनके शादी के सालगिरह पर हम लोग कार्यकर्ताओं की तरफ से धन्यवाद देना चाहेंगे।
किस्मती से वो मौजूद नहीं है कल्पना जी के साथ।
जी, अभी पहली बार है कि पंद्रह सालों में ये पहली बार है कि ये उनसे दूर हैं, लेकिन हम लोगों को जैसी जानकारी है कि सुबह में कल्पना जी जा कर के उनसे मिल करके विश करके आई हैं, तो यही है, है। और हमारा शेर शिकंजे में ज़रूर है, पिंजरे में, लेकिन छूटेगा तो दुगने ताकत के साथ बाहर काम करेंगे। धन्यवाद।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.